अच्छा, तो आप एक बात मुझे बताइए, आप 2014 में ही पैदा हुए होंगे। दो अरे आप ये बताइए, इतने बड़े कैसे हो गए आप?
मैं बोला हूँ क्या? साला इधर कैमरा कोई मत घुमा।
आप एक बात का जवाब मुझे दीजिए कि आप इतने बड़े कैसे हो गए? आपको मुगली घुट्टी भी दी है के साथ में भाजपा ने कि आपने कहा कि 2014 में आज़ादी मिली है, आज़ादी के बाद आप पैदा हुए और इतने बड़े।
मैं मैं कह रहा हूँ क्या? कंगना रनावत कह रही है।
ये तो मिरेकल है, ये तो चमत्कार है।
आप बोलते हैं मैं जानता नहीं हूँ, मैंने आपको बता दिया।
सर, सर आपको प्रणाम है सादर। 2014 के बाद, आज़ादी के बाद आप पैदा हो रहे हो, वो भी इतने बड़े। भारत देश के प्रधानमंत्री जी 24 घंटे टेलीविजन पर नजर आते हैं। इतना मैं आपको बता दूं कि टीवी चैनल्स पर कुछ भी नजर नहीं आता जितने मोदी जी नजर आते हैं। ये सारी जो आदतें हैं ये मिलती जुलती आदतें हैं हिटलर से। बात करते हैं nupur sharma की, तो nupur sharma को लेकर जो कोर्ट ने जो स्टेटमेंट दिया है, जो जजमेंट दिया है, आप एक बात मुझे बताइए, लोग कोर्ट के जो जज हैं उनको लेकर ट्रोल कर रहे हैं। एक बात का जवाब आप मुझे दीजिएगा और कुछ शब्दों में दीजिएगा कि ये लोग जो कुछ दिन पहले महाराष्ट्र के अंदर जब फ्लोर टेस्ट नहीं हुआ तो सुप्रीम कोर्ट के नाम के कसीदे पढ़ रहे थे, लंबे लंबे श्लोक पढ़ रहे थे, लेकिन आज जब सुप्रीम कोर्ट जो है nupur sharma के अगेंस्ट में फैसला देता है, nupur sharma को फटकार लगाता है, साथ ही साथ पुलिस को भी फटकार लगाता है, और वो कहता है कि क्या आपको रेड कारपेट दिया जाए, और आप वो ये भी कहता है साथ साथ कि आपको वही नेशनल चैनल पर बैठ के, टीवी चैनल पर बैठकर माफ़ी मांगनी चाहिए। तो nupur sharma माफ़ी क्यों नहीं मांग रही हैं? दूसरी बात ये कि बहुत सारे, बहुत सारे पत्रकार हैं यहाँ पर, बहुत सारे पत्रकार हैं जो यहाँ पर ये सवाल भी करते हैं कि mohit sharma nupur sharma का साथ क्यों नहीं दे रहे हैं, इस सवाल का जवाब दें, ठीक है ना। तो मैं आपको एक बात बता दूं कि mohit sharma इस देश के अंदर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के साथ खड़े हैं, mohit sharma राइट के साथ खड़े हुए हैं। जिस टाइम पे nupur sharma इस देश के अंदर हिंदू और मुसलमान के नाम का धार्मिक उन्माद उत्पन्न कर रही थी, पैगंबर मोहम्मद साहब के ऊपर आपत्तिजनक टिप्पणी उत्पन्न कर रही थी, उस टाइम पे हम लोग सोशल मीडिया के माध्यम से हमारे कश्मीरी पंडितों के ऊपर जो जुल्म ढा रहा था, हम लोग उनके लिए आवाज़ उठा रहे थे। आज बहुत सारे लोग जो हैं वो nupur sharma के स्टैंड में खड़े होने की बात करते हैं, तो मैं उनसे पूछता हूं कि वो क्यों खड़े हैं, किस लिए खड़े हैं? इसलिए कि वो धर्म को लेकर आपत्तिजनक टिप्पणी करती हैं। आज अगर टीवी चैनल पर बैठकर मोहम्मद साहब के लिए कोई गलत टिप्पणी हो सकती है तो कल को महादेव के लिए भी हो सकती है। टीवी चैनल का मुद्दा होना चाहिए शिक्षा, स्वास्थ्य और बेरोजगारी। और ये कहाँ से टीवी चैनल है ये बताइए ना। नेशनल चैनल की डिबेट जो है वो गली मोहल्लों की लड़ाई से भी बदतर होती है। गली मोहल्लों की लड़ाई में जिस तरीके से गाली गलोच होता है, ठीक उसी तरीके से आपत्तिजनक शब्दों का प्रयोग, गाली नहीं आपत्तिजनक शब्दों का प्रयोग टीवी चैनल्स की डिबेट में होता है। लाइव डिबेट में कोई किसी व्यक्ति को जूता खोल के दिखा देता है। अरे जूता दिखाने का मतलब क्या है ये बताइए ना आप मुझे, क्या है ये? ये जूता दिखाना कौन से, आप लोग सभी चौथे स्तंभ के लोग हैं, पत्रकारिता आप लोगों ने कर रखी है, मुझे ये बताइए पत्रकारिता का कौन सा पृष्ठ और पत्रकारिता का कौन सा पन्ना ये सिखाता है कि आप लाइव डिबेट के अंदर किसी भी व्यक्ति को जो है वो आपका जो पैनलिस्ट है वो जूता दिखा रहा है? बताइए, ये जूता दिखाना कहीं पे सिखाया जाता है? ये किस लेवल की पत्रकारिता है? ये पत्रकारिता को शर्मसार कर देती हैं ये सारी चीज़ें। लेकिन उसके बावजूद भी देश के अंदर पत्रकारों को ये चीज़ समझ में नहीं आती है। सरकारी की दलाली में अस्त और व्यस्त रहते हैं वो लोग, उनको कोई फर्क नहीं पड़ता कि कोर्ट क्या कहता है, उनको फर्क नहीं है कि देश में क्या होता है और क्या नहीं होता है। उन लोगों को अपनी दलाली समझते हैं।
तो पुलिस को भी तो फर्क नहीं पड़ रहा है कोर्ट जो कहा है, दिल्ली पुलिस को।
एक बात का जवाब, एक मिनट एक मिनट, पुलिस की तो आपने बात कर दी, क्या आपके घर से कोई पुलिस में नहीं है?
बिल्कुल है।
हैं? तो आपको ये बात बोलते हुए शर्म नहीं आई? आपको ये बात समझ में आती है कि पुलिस ड्यूटी किसकी करता है? पुलिस के लोग, आर्मी के लोग ज्यादातर ड्यूटी इस देश में नेताओं की करते हैं। वो लोग आर्मी के अंदर, पुलिस के अंदर भर्ती होते नहीं, इसलिए भर्ती नहीं होते कि नेताजी को सैल्यूट करने के लिए। आज अगर पुलिस काम नहीं कर रही है तो उसके पीछे जिम्मेदार है तो इस देश की सेंट्रल गवर्नमेंट है जो उसे काम नहीं करने दे रही है। एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि लगातार इस देश के अंदर जो एक चीज़ के जजमेंट से मैं कोर्ट से असहमति दर्ज करता हूं, और वो ये है कि कोर्ट ने जो फटकार पुलिस को लगाई है वो फटकार लगानी चाहिए गृह मंत्रालय को, जिनके अधीन जो है वो पुलिस कार्य करती है। गृह मंत्री अमित शाह से जवाब मांगना चाहिए कि आपने पुलिस को ऑर्डर क्यों नहीं दिए। देश की राजधानी दिल्ली में जो पुलिस है वो स्टेट गवर्नमेंट यानी अरविंद केजरीवाल के अंडर नहीं है, वो स्टेट गवर्नमेंट के अंडर ना होकर सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर है, और सेंट्रल गवर्नमेंट में जो है गृह मंत्री अमित शाह हैं, जिनके अंडर पुलिस आती है, होम मिनिस्ट्री डिपार्टमेंट आता है। तो अमित शाह ने दिल्ली पुलिस को ऑर्डर क्यों नहीं दिया कि वही सेम आईपीसीज जो आईपीसी जुबैर के ऊपर लगी हैं, जो एक रिपोर्टर है, वही सेम आईपीसीज के साथ मुकदमा दर्ज होता है nupur sharma के साथ, लेकिन एक बाहर है तो एक अंदर है। आखिर जुडिशरी में एक ही आईपीसी, एक ही धारा के चलते दो लोगों के लिए एक अलग जजमेंट कैसे हो सकता है? इस सवाल का जवाब दीजिए।
उदयपुर घटना का जिम्मेदार जो है nupur sharma को ठहरा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट। लेकिन अभी जो हाँ, अभी जो एक सामने आया है, जो कांग्रेस ने निकाला है कि ये इनका जो कनेक्शन है वो बीजेपी से है।
उदय सुन लीजिए। जी। जी, ये एक बात आप मुझे बताइए, कांग्रेस क्या इंडिया टुडे चला रही है?
नहीं, कांग्रेस ने अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके दिखाया, बताया ना,
तो कि कैसे पता चला है ये बात?
इंडिया टुडे के थ्रू।
हाँ, तो मैं यही तो कह रहा हूँ, आप कह रहे हैं कि क्या कहते हैं कांग्रेस ने बताया है। अब अशोक गहलोत कोई क्राइम, क्राइम ब्रांच में थोड़ी है कि अशोक गहलोत इन्वेस्टिगेशन करेंगे।
कांग्रेस आरोप लगा रही है।
ये तो इंडिया टुडे ने जो है वो आप सबके सामने प्रमाण और प्रूफ रखा है। दूसरी बात ये कि मैं आपको ये बता दूं कि पहली बात तो ये कि जिस दिन कन्हैया लाल की हत्या हुई, वो आतंकवादी जो हैं वो आतंकवादी थे, हैं और रहेंगे, चाहे वो किसी भी पार्टी के हो, चाहे वो भाजपा के समर्थककार थे या नहीं थे, वो आतंकवादी थे, हैं और रहेंगे।
हम्म,
और मैं कभी भी हिंसा का साथ नहीं देता, और मैं अंतिम समय तक kanhaiya lal के लिए इंसाफ की मांग करता हूं। जिस टाइम पर जब ये सब चीज़ें तस्वीरें सामने नहीं आई थी इंडिया टुडे की, तो हमने अशोक गहलोत सरकार से भी सवाल किया कि आपकी सरकार के राज में इस प्रकार से एक व्यक्ति की हत्या हो जाती है, आखिर जिम्मेदार है तो है कौन? सीधे तौर पे सरकार जिम्मेदार है, मुख्यमंत्री जिम्मेदार है। लेकिन जिस दिन kanhaiya lal की हत्या हुई और जो आज एविडेंस सामने आए हैं, क्या इन एविडेंस को मद्देनजर रखते हुए आप लोगों को ये नहीं लगता कि भारतीय जनता पार्टी के सरकार के राज में सबसे ज़्यादा हत्या हिंदुओं की होती है और हिंदुओं को इस देश में बलि का बकरा बना रखा है? भारतीय जनता पार्टी ने हिंदुओं को सिर्फ अपनी राजनीति का एक मोहरा बना रखा है और उन दो मुसलमान के चलते वो तो राजस्थान के अंदर जो है कई जगहों पर एक महीने के लिए धारा 144 लागू कर दी गई, जिसके बाद वहां पर धार्मिक उन्माद उत्पन्न नहीं हुए, कहीं भी हिंसा नहीं हुई, वरना कई जगह हिंसा हो जाती और कई सारे मुसलमान भाई जो हैं और हिंदू भाई जो हैं वो बेरहमी से आपस में लड़के मारे जाते, इस हिंसा का शिकार हो जाते। लेकिन एक बात मैं आपको बता दूं सीधे तौर पर, इस देश के अंदर कोई भी घटनाक्रम हो, आखिर उसका लिंक भारतीय जनता पार्टी से कैसे मिलता है? बलात्कारी हो कुलदीप सिंह सेंगर तो पता चलता है बीजेपी का है। इस देश के अंदर जब घटना होती है, जब किसान के ऊपर गाड़ी चढ़ाई जाती है तो पता चलता है कि वहां पर उनके गृह राज्य मंत्री का बेटा है।
सर दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है सर, सबसे ज्यादा कार्यकर्ता है भाजपा के, दुनिया में सबसे ज्यादा कार्यकर्ता है।
हर जगह की घटना है,
तो
एक दो निकल आते हैं।
दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है, हैं?
हाँ।
आपने जाके सर्वे कराया क्या? आपका चैनल सर्वे भी देने लग गया है, आर ट्वेंटी फोर सर्वे भी देता है क्या? आप लोगों ने पत्रकारिता का स्तर इतना खराब कर रखा है ना, आप लोग बोलते हैं कि मैं पत्रकार के ऊपर टिप्पणी करता हूं और उसके बाद जब ये आपके चेहरे पर ये जो स्माइल आती है ना, ये स्माइल दर्शाती है कि आपके पास में फंडिंग होती है या नहीं होती है। और भी पत्रकार खड़े हैं, लेकिन क्या
कुछ मिलता नहीं है फिर वहीं पहुंच जाते हैं, फंडिंग फंडिंग। आपको कहाँ से मिल रही है फंडिंग?
किसको?
आपको।
अरे मेरे को फंडिंग मिल रही है इस देश से, आपको मिलती है बीजेपी से? मेरे को फंडिंग मिलती है इस देश के अंदर प्रेम, अमन, चैन, शांति और भाईचारा को कायम करने के लिए, और आपको मिलती है देश में धार्मिक उन्माद उत्पन्न करने के लिए, ठीक है ना। और बात रही मोहित शर्मा को फंडिंग की, तो आप देते हैं क्या?
अरे प्रधानमंत्री खुद कहते हैं सबसे बड़ी पार्टी है सर।
अरे सुन तो लीजिए, अरे हैं,
प्रधानमंत्री खुद कहते हैं कि भाजपा सबसे बड़ी पार्टी है।
इधर आकर, इधर आ जाइए ना एक बार, इधर आ जाइए, फिर मैं आपको बताता हूँ। प्रधानमंत्री तो ये भी कहते हैं कि आपका चैनल सबसे निष्पक्ष है। आप भी यही पूछते होंगे मोदी जी से, आम काट के खाएं या चूस के खाएं? उनको समझाइए जाके, गर्मी है कि खून चूसना जनता का मन बंद करें, आम का सीजन है, आम चूस के खाएं या काट के खाएं, लेकिन खून चूसना बंद करें। और आप पत्रकार जो बेबुनियाद इस देश के अंदर लोगों का खून चूस रहे हैं, आज बहुत सारे लोग हैं जो टिप्पणी करना शुरू कर चुके हैं, आपने सीधे तौर पर देखा है, बहुत सारे लोगों का, बॉलीवुड इंडस्ट्री के लोगों का जो है अब nupur sharma के उसमें भी कमेंट आने लग गया है।
अनुपम खेर कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है उसी पे सवाल उठा रहे हो तुम।
ये कौन है अनुपम खेर?
हाँ?
ये कौन है?
एक्टर है।
अभिनेता है,
हैं?
एक्टर है, अभिनेता है।
एक्टर है। कश्मीर फाइल वाले,
कश्मीर फाइल के अभिनेता हैं।
कौन?
कश्मीर फाइल वाले।
वो तो नहीं है जो द एक्सीडेंटल, वो जो एक वो फिल्म वगैरह थी उसमें भी बनाते हैं, ठीक है ना, जो भारतीय जनता पार्टी की दलाली करते हैं, हैं?
हाँ, प्राइम मिनिस्टर के यहाँ है। अरे इतना फेमस है, आप नहीं जानते मोहित भाई, इतना फेमस है यार।
कौन?
अनुपम खेर।
अरे एक बात आप मुझे बताइए, जो चीज़ फेमस है उसको क्या पहचानना जरूरी है?
The Kashmir
हाँ हाँ उसके सर में बाल नहीं है।
मैं तो नहीं जानता किसके
file, सुनिए सुनिए मोहित जी,
उनके सर में बाल नहीं है।
सर में बाल नहीं तो फेमस है।
हाँ बॉलीवुड में वही एक अकेला बंदा है।
अरे नहीं सुनिए, एक मिनट, द कश्मीर फाइल के लीड रोल में उनका रोल है।
अरे सुनिए सुनिए, ये लोग सिर्फ पैसा कमाने का काम करते हैं।
फ़िल्म देखी है ना कश्मीर फाइल, बहुत भावुक हो रहे थे आप लोग, भावुक हो रहे थे देख के फ़िल्म।
अरे भावुक हो रहे थे, अगर भावुक होते ना तो आज कश्मीर पहुंच गए होते। ये हिंदू धर्म के नाम पे जो फर्जी लोग हैं ना, जब हिंदुओं को कन्हैया लाल के नाम पर कहाँ गायब हो गए अनुपम खेर, ये स्टेटमेंट दे देते कि कन्हैया लाल के परिवार के साथ जो हुआ है उससे मैं बहुत शर्मिंदा हूं।
हम्म हम्म
भले ही आप भाजपा सपोर्टर हैं, बोल देते, इतना बोल देते कि मैं kanhaiya lal के परिवार को लेकर एक करोड़ रुपए की राशि है, दस लाख रुपए की राशि है, दस रुपए भी प्रदान करना चाहता हूं।
हम्म
बोला विश्व हिंदू परिषद, बजरंग दल, इतने ठेकेदार घूम रहे थे, एक ठेकेदार ने भी उसके घर पे जाके पूछा कि kanhaiya lal के घर में कौन रोटी देगा?
हम्म
बताइए। ये अनुपम खेर, एक मिनट, अनुपम खेर क्या चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं?
तो ये लोग हाँ
अनुपम खेर गवर्नर हैं। क्या है Anupam Kher? Who is this Anupam Kher? कौन कंगना रनावत? बताइए कौन है ये लोग? ये लोग हैं
बॉलीवुड एक्टर है और कौन है?
राष्ट्रवादी लोग हैं, राष्ट्रवादी लोग हैं, यही
कौन?
बोलने दो।
कंगना रनावत।
तो आप सामने आकर बोलिए ना, हम देशद्रोही हैं।
हाँ
हैं हम देशद्रोही, देशद्रोही हैं हम, बोलिए।
नहीं, किसने कहा? सर्टिफिकेट कौन बांट रहा है?
आप उनको जानते नहीं है?
क्या किनको?
उन्होंने ही देश को पहली बार बताया कि 2014 में आजादी मिली।
अच्छा, तो आप एक बात मुझे बताइए, आप 2014 में ही पैदा हुए होंगे।
हम्म
दो हज़ार, अरे आप ये बताइए इतने बड़े कैसे हो गए आप?
मैं बोला हूँ क्या? साला इधर कैमरा कोई मत घुमा।
आप एक बात का जवाब मुझे दीजिए कि आप इतने बड़े कैसे हो गए? आपको मुगली घुट्टी भी दी है के साथ में भाजपा ने कि आपने कहा कि 2014 में आजादी मिली है, आजादी के बाद आप पैदा हुए और इतने बड़े।
मैं मैं कह रहा हूँ क्या? कंगना रनावत कह रही है।
ये तो मिरेकल है, ये तो चमत्कार है।
आप बोलते हैं मैं जानता नहीं हूँ, मैंने आपको बता दिया।
सर, सर आपको प्रणाम है सादर। 2014 के बाद, आजादी के बाद आप पैदा हो रहे हो, वो भी इतने बड़े, वाह।
हम्म
ये मैं बोला?
14 के बाद आपने ये पत्रकारिता शुरू करी है
अरे आपको समझ में थोड़ा कम आता है क्या?
अच्छा छोड़िए, आप कह रहे हैं कि कौन लोग हैं, लेकिन जो संगठन है वो तो मुसलमानों को पाकिस्तान भेजा भेजाने के नारे लगा रहे हैं।
जी। कौन?
जो संगठन के लोग हैं, जो उसके kanhaiya lal के समर्थक है, nupur sharma के समर्थक है, वो तो कह रहे हैं कि पाकिस्तान चले जाओ मुसलमान।
हाँ, तो शाहनवाज हुसैन की कब की टिकट है?
हाँ,
भारतीय जनता पार्टी ने शाहनवाज हुसैन की कोई टिकट जारी करी है?
तो यही लोग बनवाएंगे ना जो नारेबाजी कर रहे हैं।
शाहनवाज हुसैन की कोई टिकट जारी हुई हो, मुख्तार अब्बास नकवी की, पूजा नकवी की, ये तो बीजेपी के दामाद हैं, ये तो मुसलमान हैं, इनकी टिकट जारी हुई क्या कहीं जाने की?
हम्म हम्म हम्म
बता दीजिए कहीं हुई हो तो। हो गई क्या टिकट जारी?
चलिए,
गुरुग्राम में नारे लग रहे हैं, मूल्य काटे जाएंगे।
हाँ, अरे बात सुनिए, भारतीय जनता पार्टी के अंदर भी तो हैं, वो सुरक्षित हैं क्या?
हम्म हम्म
ये बता दीजिए मुझे आप, ये बता दीजिए आप मुझे।
एक करोड़ डोनेशन में दिए हैं, एक करोड़।
आज आज कोर्ट में kanhaiya lal के हत्यारे को वकीलों ने पीट दिया।
क्यों नहीं मारा जाएगा ये बताइए? हिंसा का हम साथ नहीं देते, लेकिन वो आतंकवादी हैं।
तो वकील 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 कब से आत्मा कानून लेने लगे।
kanhaiya lal की बेरहमी से। किसके?
वकील पीट रहे हैं ना, नारेबाजी कोर्ट में कर रहे हैं।
अरे आप एक, तो ये बात सुन लीजिए मेरी बात, आप एक बात मेरी बात सुनिए। जिस तरीके से कन्हैया लाल के परिवार पे जो स्थिति बीती है, भगवान ना करे वो स्थिति कभी किसी और के ऊपर बीते, ठीक है ना।
गलत है, हाँ बिल्कुल
तो लोग अधिवक्ता जो हैं, कोई भी अधिवक्ता, कोई भी वकील, कोई भी एडवोकेट उनका आज केस लेने को तैयार नहीं है और कोई भी नहीं केस लेता। इस बात को लेकर मुझे गर्व है कि मैं इस देश में जुडिशरी का छात्र हूँ, मैं वकालत का छात्र हूँ और मैं बड़े गर्व के साथ कहता हूँ कि हमारे सीनियर, हमारी bar association of Delhi, BCD, bar council of Delhi, इन्होंने जो फैसला लिया है ये इतना अच्छा फैसला लिया है कि कोई भी आज इन लोगों का केस नहीं लड़ रहा, ताकि इससे पूरे देश में एक मैसेज जाए कि देश के अंदर बेरहमी से किसी को भी मारे जाने वाले का अंजाम यही होगा कि ना तो उसको जो है कोई भी केस लड़ेगा और ना उसके साथ कोई खड़ा होगा, और कोई भी अगर उसके पक्ष में बोलता है तो उनको सजा सुनाई जानी चाहिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।